नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आज फिर एक और वीडियो लेके आया हूँ। पंद्रह अगस्त से पहले पहले जिन लोगों ने अपनी कुंडली प्रोवाइड करी थी, उनमें से, उन लोगों में से जिनकी free kundli सिलेक्शन में जिनके दो सवालों के जवाब मैं देने वाला हूँ, उनमें से एक कुंडली मैंने आज सिलेक्ट करी है। उनकी अब इस कुंडली का आज हम जवाब देंगे, उनके प्रॉब्लम्स के बारे में बात करेंगे। जवाब देने से पहले जैसे मैं बोल ही रहा हूँ, अगर आप भी अपनी free kundli reading करवाना चाहते हैं तो 30 अगस्त से पहले पहले अपने details, date of birth, time, place, नाम, जेंडर, अपने दो सवाल और चैनल सब्सक्राइब करके मुझे आप, आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर है उस पर व्हाट्सएप कर दीजिए। अगर आपकी कुंडली सिलेक्ट होती है तो मैं आपके दो सवालों के जवाब जवाब free of cost video update करके आफ्टर थर्टी अगस्त आपके आपको पोस्ट कर दूंगा। आपके व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। जो डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया है व्हाट्सएप पर, उस पर आप मुझे ये सारे डिटेल्स प्रोवाइड कर सकते हैं। चलिए अब ज़्यादा टाइम नहीं इसमें लगाते हैं, आप जल्दी जल्दी से इस कुंडली के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। आ, ये कुंडली सदय जी की है। सदय जी अड़तीस साल के हैं, थर्टी एट ईयर्स के हैं। सदय जी के दो सवाल है, फ्यूचर कैसा है और फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स कब ख़त्म होगी। सदय जी, पहली बात तो है जी कि आपको शनि का अभी महादशा चल रही है। आप जैसे देख सकते हैं आपकी शनि की महादशा लग गई है उन्नीस दस दो हज़ार अठारह में और उन उन्नीस दस दो हज़ार सैंतीस में इसकी महादशा ख़त्म होगी। प्रेजेंटली आपकी शनि में मरकरी की दशा चल रही है जो एक सात दो हज़ार चौबीस में ख़त्म होगी। फिर केतु की दशा लगेगी जो दस आठ दो हज़ार पच्चीस में ख़त्म होगी और उसके बाद शुक्र की दशा लगेगी जो दस दस दो हज़ार अट्ठाईस पे ख़त्म होगी। मरकरी की दशा आपके लिए खास अच्छी नहीं है, अंतर्दशा जो आपकी चल रही है अभी। शनि की महादशा भी अच्छी नहीं है आपके लिए। क्यों अच्छी नहीं है उसके बारे में अगर मैं आपको बोलूँ तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आपको आपने बोला है आपको आ रहे हैं। आप नहीं भी बोलते तो शायद मैं कुंडली देखता तो मैं आपको यही बोल देता कि सर दो हज़ार अठारह से आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रहे होंगे, आपके पर्सनल एसेट कन्वीनियंस में भयंकर दिक्कत आ रही होगी, तो आप हाँ बोल देते। क्यों बोल देता? क्योंकि आप सीधा देख सकते हैं कि शनि की अपनी जो राशि है दस और ग्यारह, ये आपकी कुंडली में मून के चंद्रमा की कैंसर लगन में आपकी कुंडली में सातवां नंबर और आठवां नंबर लगाता है। तो ये पहली बात तो है, दोनों ही लगन, दोनों ही राशि जो ये हाउसेस में जो शनि की राशियां हैं, इसमें ये शनि आपके लिए मारक बन जाता है। पहले तो आपको अपने हेल्थ के लिए को ध्यान रखना चाहिए क्योंकि ये शनि आपके लिए मारक है। मेंटल एंग्जाइटी और फिजिकल पेन इतना दे देगा जी कि आप शायद उसको लेके कॉप अप ना कर पाए। लेकिन आपको मैं एक चीज़ बोल देता हूँ जी कि ज़िंदगी में कई सारी प्रॉब्लम्स आती रहती है, अगर आप मेंटल स्ट्रेस ना लें तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। लेकिन मेंटल स्ट्रेस आप ले रहे होंगे क्योंकि शनि की दशा चल रही है, महादशा चल रही है, तो उसमें से आप कैसे उभरे उसके रिगार्डिंग मैं बात करूंगा। पहले आपके थोड़े प्रॉब्लम्स डिस्कस कर लेते हैं जो कि प्रॉब्लम्स है क्या। तो मैंने एक प्रॉब्लम तो आपसे बात ही कर लीजिए कि ये मारक है आपकी कुंडली के हिसाब से देखा जाए तो, और शनि चौथे घर में बैठा है, हालांकि अपने मित्र राशि में बैठा है शनि, और मित्र राशि में बैठा हुआ शनि अच्छा फल देना चाहिए था, लेकिन वो अच्छा फल इसलिए नहीं दे पा रहा है। उसका रीज़न है कि जिस राशि में वो बैठा है उसका मित्र होने के बावजूद उस जिस राशि में वो बैठा उस वो वीनस की है और शुक्र खुद छठे घर में जाके बैठ गया और वो अच्छा घर नहीं है शुक्र के लिए। एक तो गुरु की राशि में जाके बैठ गया है, दूसरा के छठे घर में जाके बैठ गया है। इस कारण वह शुक्र अपनी जो अच्छा मूल जो उसका एक्चुअल गुडनेस है वो उसको यहाँ पे लूज़ करता जाता है, लूज़ कर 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 रहा है। इसी कारण आपको शनि की महादशा में शनि को शुक्र रोक नहीं पा रहा है और यही आपके एक्सपेंसेस को बढ़ाता चला जा रहा है। आपके घर देखेंगे तो यहाँ से सातवां घर एक्सपेंसेस का है और हालांकि शुक्र इनकम का लॉर्ड है, लेकिन क्या करें, यहाँ पे शनि बैठा हुआ उसको मजबूर करा कि उनकी शनि की तीसरी दृष्टि यहाँ पे शुक्र पे, गुरु पे और मरकरी पे पड़ रही है। चलिए अब बात करते हैं जी कि इसके अलावा एक और क्या प्रॉब्लम है। दूसरा तीसरा प्रॉब्लम यहाँ पे ये हो रहा है जी कि यहाँ पे आपकी अंतर्दशा बुध की चल रही है। बुध बारहवें एक्सपेंसेस का मालिक है और क्या बोलते हैं करेज और छोटे भाई बहन का मालिक है और छोटे मोटे नुकसान का मालिक है, छोटे मोटे ट्रिप्स का मालिक है, तीसरे हाउस का मालिक है, करेज और हिम्मत का मालिक है। हालांकि छठे घर में बुध बैठा हुआ है, यहाँ पे तीसरे घर का आपको करेज देना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे बुध का एक और बुध के साथ भी वही दिक्कत होगी कि गुरु के साथ बुध की बिल्कुल नहीं बनती, एंटी होते हैं एक दूसरे के। तो बुध के साथ गुरु यहाँ बैठा है, शुक्र यहाँ बैठा हुआ है, इस कारण माफ़ कीजिएगा, गुरु के साथ बुध और शुक्र दोनों बैठे हुए हैं, इस कारणवश यहाँ पे आपके लिए शनि की महादशा में अच्छे रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं और अंतर्दशा में भी दिक्कत शुरू हो रही है आपके। अब बात करते हैं जी कि इसमें पॉजिटिव क्या है। देखिए आपका गुरु नीचभंग राजयोग बना रहा है, नवम घर का मालिक होकर नवम घर पे बैठा है, इसलिए गुरु की दशा जब चली शनि से पहले 2018 से पहले जब गुरु की दशा चली, आप कैसे भी काम करके साम दाम दंड भेद करके चालाकी करके स्मार्टनेस करके पैसा कमा लिए हैं, लेकिन अब वो उसका प्रॉब्लम हो रहा है। अब दूसरा पॉइंट तो वो ये है, एक और चीज़ मैं आपको नेगेटिव इस पॉइंट कुंडली के अभी रिगार्डिंग बता दूं, आपके भी साढ़े सात ही चल रही है, क्योंकि गोचर में अगर देखा जाए तो आपका मून ग्यारहवें घर में बैठा है, एक्वेरियस लगन में मून बैठा हुआ है, तो आपकी राशि मून राशि या एक्वेरियस बन जाती है। और अभी शनि गोचर में शनि एक्वेरियस में ही बैठा हुआ है। अगर आप प्रेजेंट कंडीशन में देखें तो उस हिसाब से देखा जाए तो आपकी साढ़े साती चल रही है, आप मध्यांतर पे मध्यांतर पे हैं शनि, शनि की साढ़े साती पे। तो अब थोड़ा सा वेट कर लीजिए, जब मध्यांतर खत्म होगा, अंत में शनि अगर दो अच्छा पहला खराब गया है, दूसरा खराब गया है, पहले से थोड़ा बेहतर दूसरा होता है, दूसरे से अच्छा अच्छा फल शनि देता है तीसरे पे। जब इस जब पाइसेस में शनि जाएगा गोचर पे, मतलब प्रेजेंट मूविंग शनि जो है वो अगर पाइसेस पे जब जाएगा तब आपकी थोड़ी सी सिचुएशन काफ़ी अच्छी हो जाएगी। अब दूसरा पॉइंट वो, अब एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू।
पहला पॉइंट ऑफ व्यू, जब केतु की अंतर्दशा लगेगी, जो मैंने आपको बोला 10/8/2025 के पे ख़त्म होगी, मतलब 1/7/2024 के बाद, जून जुलाई के बाद, एक मतलब जुलाई के महीने से केतु की अंतर्दशा जब चालू होगी, वो शनि के सॉरी मंगल के पंचम घर पे बैठा है, पंचमेश होके पंचम घर पे बैठा है, सूर्य के साथ बैठा है। ये दशा आपके लिए अच्छी होगी, बच्चे की हेल्थ के लिए दिक्कत हो सकती है, लेकिन फाइनेंशियली ये दशा आपके लिए अच्छी हो सकती है। सूर्य के साथ बैठा हुआ केतु सूर्य को सपोर्ट, इस घर पे बैठे आपको लक को लेके काफ़ी हद तक सपोर्ट दे सकता है, आपके काम करवा सकता है, पूरे काम नहीं कराएगा, 35% काम करवाएगा। अब दूसरा पॉइंट, आपने अगर कोई भी काम करना है, अगर मेरे को यहाँ पे जितना दिख रहा है आपके साथ आपकी वाइफ का हो सकता है अभी डिफरेंसेस चल रहा हो या प्रॉब्लम चल रहा हो, लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं है, अगर वाइफ के साथ अच्छा रिलेशनशिप चल रहा है, मंगल आपके उच्च का बैठा हुआ है, 10वें घर में बैठा, उच्चतम राशि में बैठा हुआ है मंगल, यहाँ पे मंगल वाइफ के थ्रू सपोर्ट दिलवाएगा आपको, लेकिन यहाँ पे शनि हालांकि महादशा में चल रहा है, इस कारणवश आपको प्रॉब्लम हो रहा है। तो मैं आपको यही एडवाइस दे सकता हूँ। पहला पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि मंगल बीवी की राशि में बैठा हुआ है या पार्टनरशिप के घर में बैठा हुआ है, तो अगर आप चाहें तो बेहतर तो ये रहेगा, अगर बीवी के साथ अच्छे संबंध है तो जो भी काम आप प्रॉपर्टी का काम कर रहे हैं या जो भी काम कर रहे हैं या बिजनेस कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं, तो आप बीवी के नाम पे वो काम करें, अपने नाम पे ना करें। प्लीज़ आपको बोल रहा हूँ, अगर किसी ने गाइड किया है कंस्ट्रक्शन के काम के लिए, उसने शायद आपको अच्छा गाइड किया है, लेकिन उसने अधूरा गाइडेंस दिया है। बीवी के नाम पे काम करिए, अपने नाम पे मत करिए। हालांकि एट प्रेजेंटली तो मैं ये बोलूँगा जी कि अपने कर्म पे ध्यान दीजिए, ये मत ध्यान दीजिए कि इसके बाद रिजल्ट क्या होगा, क्योंकि रिजल्ट का अगर सोचते रहेंगे तो आपको बहुत बहुत प्रॉब्लम होगी, क्योंकि अभी आपकी सिचुएशन ख़राब है। आपने दूसरे कई, आपने जो पूरा एक मेल भेजा उसमें आपने बोला था लोन भी मेरे पे है। लोन का रीज़न यही है कि छठे घर में इतने सारे प्लैनेट बैठे हुए हैं। जब गुरु की दशा चल रही थी, महादशा चल रही थी, तब लोन लेते थे, लोन चुकाने की टेंशन नहीं होती थी, अपने आप ही चुक जाती थी अगर लोन लिया भी होगा। लेकिन अब बुध की दशा चल रही है तो बुध में एक्सपेंसेस बढ़ गया है, लोन देना मुश्किल हो रहा है, और बुध की दशा में यहाँ पे तीसरे घर का मालिक होके यहाँ पे बैठा हुआ, इसलिए आपकी करेज में भी दिक्कत दे रहा है, आपकी हिम्मत टूट रही है जी कि आप लोन कैसे देंगे। शनि की तीसरी दृष्टि पड़ रही है, इस कारणवश भी यहाँ पे दिक्कत हो रही है। गुरु अकेले में बहुत अच्छा है, गुरु जब भी आएगा आपको अच्छा रिजल्ट देगा, मंगल अच्छा रिजल्ट देगा। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, कुछ भी करें, अपने वाइफ के नाम पे करिए, बेहतर रहेगा। जैसे कि मैंने बोला साढ़े साती शनि की चल रही है आपकी, अभी ढैया, एक ढैया ख़त्म हुई है, दूसरी ढैया चल रही है, इसके बाद आखिरी ढैया लगेगी जब वो पाइसेस पे जाएगा। मन खराब रहेगा, रीज़न बीइंग मून अपना अष्टमेश अष्टम घर पे बैठा। हालांकि सूर्य और चंद्रमा को आठवें घर के दोष नहीं लगता, लेकिन शनि के घर पे बैठा हुआ है, इसी कारण मैं यहाँ पे ये बोलूँगा देखिए चंद्रमा यहाँ पे अपने आप को अकेला फील करता है। आपके घर वालों के साथ भी, आपके जो एंसेस्टर, आपके जो ससुराल पक्ष से भी आपको कुछ ज़्यादा अच्छा बेनिफिट नहीं मिल पाता है। एक बार काउंट कर लेते हैं कितना पड़ा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। भाग्य का सपोर्ट ज़रूर मिलता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, उनका मन आपके साथ बन नहीं पाता, वो भी कम्युनिकेशन में दिक्कत देते हैं, या आपकी वाइफ की कम्युनिकेशन से आपसे आपको सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाता, या कन्वीनियंस में आपको प्रॉब्लम होती है। अपनी वाइफ का सपोर्ट लीजिए, उनके साथ बिजनेस करिए, या ऐसे आदमी के साथ बिजनेस करिए जो आपके सगे हों, तो आपके लिए बेहतर रहेगा। बहरहाल मैंने कुछ रेमेडीज़ आपको दी हैं, अगर आप वो रेमेडीज़ करें तो आपके लिए थोड़ा अच्छा रहेगा। पहला रेमेडीज़ है नो रॉन्ग डूइंग। कोई भी काम करें गलत मत करिए, क्योंकि राहु ग्यारहवें घर पे बैठा हुआ है। यहाँ पे यहाँ पे राहु कैसे भी साम दाम दंडे भेंट से पैसा कमा के देता है, और गुरु के समय भी आपने अपना नीच भंग राज हो गए तो साम दाम दंडे भेंट कोई भी तरीके से काम करा है, आप वो चीज़ छोड़ दीजिए। नो रॉन्ग डूइंग करिए, कोई भी गलत तरीके से कमाई मत करिए, लोन लेना बंद कर दीजिए। लोन से कोई भी काम अच्छा नहीं होता जीवन में। लोन एक तरीके से दूसरे की हाई लेनी वाली बात होती है। अगर आपने ज़िंदगी में किसी से भी लोन लिया है, चाहे वो बैंक ही क्यों ना, उसकी नज़र और उसकी हाई आप पे आ गई है और उसकी बला आप पे आ चुकी है। तो मैं आपसे यही बोलूँगा जी कि लोन मत लीजिए किसी की भी, कोई गलत काम मत कीजिए, एक्सेप्ट योर रॉन्ग डूइंग। अगर आपने जीवन में कोई भी गलती करी है, कोई भी कर्म किया है जिससे आपको रिग्रेट हो रहा है, उसको एक्सेप्ट करिए और भगवान के कर्मों में चले, कदमों में चले जाइए, बोलिए कि मैंने गलत किया, अब तू ही देख, तू ही संभाल। और अगर मौका मिले जीवन में तो वो चीज़ करने, अगर उसको रेक्टिफाई करने का मौका मिले तो छोड़िएगा मत, चाहे आपको कितनी भी प्रॉब्लम हो रही हो, अपना ना सोचिएगा, दूसरे का सोच के करिएगा, क्योंकि उसका अगर आप करेंगे तभी आपका अच्छा होगा। तीसरा, या वर्शिप वुमेन गॉडेस। कोई भी शुक्र आपका डाउन बैठा हुआ है, इस कारणवश ये बोलूँगा जी कि कोई भी वुमेन गॉडेस, चाहे माँ काली हो तो बेहतर तो रहेगा, माँ दुर्गा का पाठ करें या माँ दुर्गा का वर्शिप करें, दुर्गा चालीसा का पाठ करते रहें ताकि आपका शुक्र स्ट्रांग रहे। जब अट्ठाईस पच्चीस के बाद अट्ठाईसवें शुक्र आएगा तब आप अच्छा करें। तो शुक्र गॉडेस का पूजा करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। मून के भी लिए अच्छा, मून का भी अगर आप देखें तो फीमेल ओरिएंटेशन होता है, तो ये चीज़ आपके लिए बेहतर रहेगी कि शुक्र देव की पूजा करें आप। शुक्र देव की कह रहा हूँ, गॉडेस, कोई भी फीमेल गॉडेस की पूजा करें, माँ काली हो गई, माँ दुर्गा हो गई, जो भी माँ आपको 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 श्रद्धा हो किसी भी माँ पे, उस उस गॉडेस पे पूजा करें। साइमल्टेनियसली एक बार और बोलूँगा जी कि मून की भी कोई उपाय कर लीजिए, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, मून का कोई उपाय करिए ताकि आपके मन को भी थोड़ी सी शांति मिले। उपाय करिएगा, कोई पत्थर मत पहनिएगा किसी भी चीज़ का, जिस चीज़ का मैंने अभी यहाँ पे कोई भी पत्थर की बात नहीं बोली है, इसका रीज़न यही है क्योंकि आपको कोई भी पत्थर सूट नहीं करेगा, ठीक है। तो अभी तक जितना मुझे दिख रहा है, तो अभी मैंने और अगर आप पूछा भी नहीं है इसलिए मैं और इसके ऊपर देखा भी नहीं, बट हाँ ये मैं एनालिसिस किया नहीं पत्थर को लेकर, लेकिन हाँ अभी जिस पॉइंट पे कह रहा हूँ मून और शुक्र के लिए कोई पत्थर मत पहनिएगा, मून के उपाय करिएगा, वाइट चीज़ डोनेट करने की कोशिश करिएगा और जैसे दूध हो गया या कोई भी चीज़ हो गई, गाय को पिलाने की कोशिश करिएगा मदरली नेचर के साथ। वैसे भी आपका मून डाउन है और मदर के हाउस पे ही सैटर्न बैठा हुआ है, तो आपको वहाँ पे भी प्रॉब्लम देगा। तो मम्मी के साथ भी हो सकता है प्रॉब्लम हो, हालांकि आपने पूछा नहीं, मैं बोलने मैं उसमें जाने नहीं वाला, लेकिन मून को लेके भी आपको उपाय करने पड़ेंगे क्योंकि लग्नेश होकर अष्टमेश में बैठा हुआ है। तो शुक्र की दशा में, शुक्र के लिए और पैसे के लिए किसी भी गॉडेस, वुमेन गॉडेस की पूजा करिए और वाइट चीज़ डोनेट करिए और दुर्गा चालीसा पढ़ सकते हैं तो पढ़िए, ठीक है। डोनेट ग्रीन थिंग्स। अभी आपकी अंतरदशा क्या बोलते हैं, बुध की चल रही है, तो बुध की अंतरदशा में कोई भी हरी चीज़ हो, चाहे साग पत्ती कुछ भी चीज़ हो या हरी चीज़, कपड़ा, हरा कपड़ा हो, कोई भी चीज़ हो जो बुधवार को आप दान दे सकते हैं वो दान दीजिए। और चिड़ियाओं को खाना खिलाइए, फीड बर्ड्स, अगर आप खाना खिला सकते हैं चिड़ियाओं को तो आपके लिए अच्छा रहेगा। बुध की अंतरदशा आपके लिए आपको ज़्यादा हानि नहीं पहुँचाएगी, हो सकता है अच्छा करेगी। Service class, serve service classes, मतलब आपसे नीचे जो भी व्यक्ति हों, जो कूड़ा उठाने वाले हों, झाड़ू पोछा मारने वाले हों, जो आपके अंडर काम ना करते हों या आपकी सोसाइटी में कहीं काम कर, जो आपके अंडर ना काम करते हो, जो सोसाइटी के लिए काम करते हो या सरकार सरकारी सिस्टम से काम कर रहे हो, जो क्या बोलते हैं टेम्प्रेरी भत्ते पे बैठे हैं या कुछ भी है, जो कूड़ा उठाने वाले हैं, जो सर्विस क्लास में है उनकी मदद करिए, या आपसे नीचे जो भी सर्विस क्लास में है उसकी मदद करिए, तो आपको शनि की अंतर महादशा में बेहतर रिजल्ट मिलेगा। शिव भगवान की पूजा करिए, लॉर्ड शिवा की पूजा करिए, शिव तांडव स्तोत्र का पाठ करिए, शिव जी की पूजा करिए, तो आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा, बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। अगर शिव जी की आपकी शिव जी की अगर आप चरणों में चले जाते हैं तो शिव जी की पूजा करते हैं, ओम शब्द का, ओम जो शब्द है उसका उच्चारण करिए, मेडिटेशन करिए और ओम नमः शिवाय का जितना हो सके जाप करिए, शिव तांडव तांडव स्तोत्र का वो जितना हो सके उतना उच्चारण करिए, उस उसको उसको उसका उपयोग करिए, तभी आपको ज़्यादा अच्छा फल मिलेगा। मंदिर शिव जी के लिए जो जो काम आप कर सकते हैं वो वो काम करिए। सिर्फ मैं इतना बोलूँगा जी कि दूध जाके उनके लिंक पे चढ़ाने से कुछ नहीं मिलता है, वो सब काम मत करिए, कुछ प्रैक्टिकल काम करिए, शिव जी की भक्ति पे जाइए या कुछ ऐसा करिए जो प्रैक्टिकल हो, जो ह्यूमन सेंस में समझ पाए, क्योंकि सैटर्न ह्यूमन सेंस में समझता है। ये पानी चढ़ाने से या दूध चढ़ाने से कोई मेरे हिसाब से कोई फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन अगर करना चाहे आपकी श्रद्धा उसमें हो तो आप करिए। डॉग फीड करिए, कुत्तों को खाना खिलाइए, शनि आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। अगर आप डॉग फीड करते हैं तो डॉग फीड ज़रूर करिए। डॉग फीड करने से शनि का आपको उपाय ज़रूर अच्छा फ़ायदा मिलेगा। तेल दान दे सकते हैं शनिवार को, कोई भी तेल हो दान दीजिए। वही बोलूँगा फिर से, मंदिर पर जाके मत डोनेट कर दीजिएगा। शनि के दस, शनि के टाइम पर अगर तेल डोनेट करना है तो सरसों का तेल किसी भी गरीब को, किसी भी नीडी इंसान को, जो सर्विस क्लास में जैसे बोला उनको, या मंदिर के बाहर जो व्यक्ति बैठे हुए हैं जिनको ज़रूरत है, जिनको जिनको तेल का उपयोग ले सकते हैं, उन लोगों को वो दान करिए। ये सब उपाय करने की कोशिश करिए। और शनि जी का, शनि जी को से शनि जी के शनिवार को ये काम करिए, जो डॉग फिट डेली बेसिस पे कर सकते हैं। और तेल का अगर आप डोनेशन करना चाहते हो शनिवार और मंगलवार को करिए तो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। इन सब चीज़ों को करिए तो हो सकता है आपको शनि की महादशा में कुछ हद तक बेनिफिट मिले, कुछ हद तक या काफ़ी हद तक बेनिफिट मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने ऊपर के दो लिखे हैं, पहले तो खुद कुछ गलत मत करिए, दूसरा कुछ गलत कर रहे हैं, कर चुके हैं तो उस कर्म को भोगने की तैयारी करिए, क्योंकि शनि यहाँ पे सिखा रहा है। शनि यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं कर रहा है, सिखा रहा है, तो सिखाने की प्रोसेस पे है, लेकिन मारक है, इसलिए ये जो जो चीज़ें बोले ये तो ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। Thank you.